नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ चबी आए नज़र डालते हैं कुछ खास खबरों पर इन दौर के पंट्रिनात इलाकी में सुनाबद में पदस्त जजज का 10 साल का बेटा गंबीर हालत ने जुलस गया वह अपने दादा दादी के हैं आया हुआ था बताय जा रहा है कि ये खिड़की में गुरुबार को त्रंगा लगा रहा था इस दौरा नस्दीक से आरे हाई टेंशन लाइट से जुलस गया उसकी ततकाल ने जिस पताल में लाए गया जहां उसकी हालत गम भीर बनी है पुलिस ने विद्धुत मंडल के दो कर्मचारियों पर केस दर्च किया है बताय जा रहा है कि बच्चे के दादा पूर में भी समामने में शिकायत कर चुकी है तो वहीं पंड्रिनात पुलिस से जानकारी के मताबिक दस साल के बच्चे मुहमबत अर्शान देलवी के जुलसने के चलते पुलिस ने उसके पिता मुहमद असलम देलवी की शिकायत पर विद्धुत भाग के सम्मनित लाइन में और सम्मनित मीटर रीडर के खलाब के इस पुलिस के मुताबिक घटना जवार मार की की है जहां दस साल के बच्चे के दादा यूसेफ रहते हैं पिता ने अपनी शिकायत में बताया कि सनावट के सिविल कोर्ट में जजज के पद पर बेपदस्त हैं उनकी मातार अजियाभी का सुवास्त ठीक नहीं था इसलिए वह पूर गोयल से शिकायत कर चुके हैं वहीं मीटर रीडिंग वाले कर्मचारियों को भी इसके बारे में बताये गया लेकिन उनने संबंदी शिकायत पर धिहान नहीं दिया 15 अगस्त की शाम को बेटा अर्शान दूसरी मंजल की गैलरी पर तिरंगा लगा रहा था जिससे उस है तो वहीं वच्चे के पिताज जज ने मामले में विद्वत मंडल के अबसरों पर जानमूच कर इस तरह की लापरवाही करने का आरोप लगाया है जिसलेकर पॉलिस चार्च में जुट गई है जवार मार्ग पर एक मकान के सामने जो आई तैंशन लाइन निकली हूई थी मपई उसमें के लोहे का जो जंड़े की उसमें लगाते हैं डंडा ऊस से टेच होने से फानद गटितfte ओर वो काफी नजड़ीघ से निकली हूई थी तो उसमें कोई सुरक्षा के उबाई भी नहीं थे एम बीबी की तरफ से कि जो प्लास्टिक के पाइप से अगरा लगा जाते हैं वो तक कोई द्रोगेटना ना हो तो इसमें चोकी बालक उसमें गाल हुआ है करेंट लगने से और उसमें चाल चल रहा है तो उस मामले में प्र प्रकंदर्स कर जाज की जारी है सर इसा बताया जाना की बच्चे की पेता का इंजाज ही यह संग्यान में आया है पुन्हें एक शेवा के दिकारी है लेकर जो मामला हुआ है उसमें वास्त्री गटना है और चुकी गटना गटित हुई है इसलिए प्रकंदर्स कर जाज की टाइम न्यूस दिखिए अब आपके मोबाइल और स्माथ टीवी पर लाइब प्लेस टोसे दाउनोड करें टाइम स्माथ टीवी आप